हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes के हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो हम विवाह एवं परिवार से संबंधित कुछ प्रश्न देख रहे थे। तो इससे पहले आपको एक सूचना दे दे रहे हैं कि आप अगर लाइव क्विज अटेंड करना चाहते हैं डेली, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़कर नाइन ए एम और नाइन पी एम पर क्विज कर सकते हैं, तो जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो आइए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। भारतीय शास्त्रों के अनुसार स्त्री धन किसे कहते हैं? उसके स्वयं के विवाह के समय उसके स्वयं के तथा उसके पति के परिवार में अन्य किसी अवसर पर उसे दिया गया धन व वस्तुएं, स्त्री की स्वयं की आमदनी, उसके पति की आमदनी या उपर्युक्त तीनों। तो स्त्री धन के संदर्भ में भारतीय शास्त्रों में कहा गया है जब उसके स्वयं के विवाह अर्थात स्त्री के विवाह के समय उसके स्वयं के तथा उसके पति के परिवार में अर्थात या स्त्री को दिया गया धन या उसके परिवार वालों को दिया गया धन ही स्त्री धन कहा जाता है। निम्नांकित में से कौन एक बहिर्विवाह का उदाहरण नहीं है? गोत्र बहिर्विवाह, प्रवर बहिर्विवाह, पिंड बहिर्विवाह या वर्ण बहिर्विवाह। तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा वह होगा वर्ण बहिर्विवाह नहीं होता, अर्थात एक ही वर्ण में शादी होता है। बाकी सब में गोत्र बहिर्विवाह होता है, प्रवर बहिर्विवाह होता है। प्रवर क्या होता है? एक ही समान पूर्वज या ऋषियों का, यह भी एक तरीके से गोत्र का ही एक विपरीत, सॉरी गोत्र के एक समानांतर शब्द इसे कह सकते हैं। पिंड बहिर्विवाह अर्थात अपने गांव इलाकों से बाहर विवाह करना, यह भी पिंड बहिर्विवाह निषेध में सम्मिलित किया जाता है। एक व्यक्ति तथा उसकी पत्नी, दो बच्चे और एक पुत्रवधू से निर्मित परिवार को निम्नांकित में से क्या कहेंगे? नाभिकीय परिवार, संयुक्त परिवार, विस्तृत परिवार है, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा बी, संयुक्त परिवार कहेंगे। संयुक्त परिवार उस परिवार को कहते हैं जिसमें पीढ़ियों के सदस्यों का एक सामान्य निवास और एक साथ रसोई घर, एक आर्थिक कार्यप्रणाली होती है और जो परस्पर रक्त संबंध से बंधे होते हैं। तो अलग-अलग समाजशास्त्रियों ने विभिन्न विभिन्न पीढ़ियों को एक साथ रहने का अर्थ यह लगाया कि वे पारस्परिक आत्मीयता या प्राथमिक भावनाओं से गहराई से जुड़े होने चाहिए। कबाड़ी जो पी के एम कपाड़ी थे, उन्होंने कहा पीढ़ियों की गहराई भी इसे कहा जाता है।
संयुक्त परिवार की प्रमुख विशेषता है पति पत्नी और उसके अविवाहित संतान या उनकी विवाहित पुत्र अपनी संतानों सहित। पति पत्नी उसकी अविवाहित संतान या पति के माता पिता या अविवाहित भाई बहन सहित संयुक्त परिवार की श्रेणी में रखा जाएगा। वहीं तीसरा होगा पति पत्नी, पति के माता पिता, विवाहित युग्म के अविवाहित संतान या विवाहित पुत्र व उनकी संतान, यह भी संयुक्त परिवार की श्रेणी में सम्मिलित किया जाएगा। और कभी-कभी कई भाई अपनी पत्नियों के साथ और संतानों के साथ एक साथ रहते हैं, उन्हें भी संयुक्त परिवार की श्रेणी में रखा जाता है। कई भाई अपनी पत्नियों और संतान व उनके अपने माता पिता साथ रहते हैं तो उसे भी संयुक्त परिवार की श्रेणी में कहा जाता है। अगर यहाँ पर पुत्रवधू को निकाल दिया जाए तो यह एक नाभिकीय परिवार या एकल परिवार की श्रेणी में होगा। अगला है, किसने पीढ़ियों को गहराई को संयुक्त परिवार का लक्षण बताया है? G S Ghurye, M N Srinivas, Irawati Karve या के एम कपाड़िया। तो जो के एम कपाड़िया हैं इन्होंने पीढ़ियों की गहराई को संयुक्त परिवार की विशेषता के रूप में सम्मिलित किया है। के एम कपाड़िया ने परिवार का अध्ययन कहाँ पर किया है? नवसारी में, महुआ में, समीरपेट में, रामनगर में या तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा वह हो जाएगा के एम कपाड़िया ने सूरत के नवसारी नगर में परिवार का अध्ययन किया और वहाँ उन्होंने अपनी पुस्तक rural family pattern a study in urban rural relationship नामक लेख में प्रकाशित ग्रामीण व नगरीय परिवारों का तुलनात्मक अध्ययन या निष्कर्ष निकाला है। महुआ में संयुक्त परिवार की संरचनात्मक प्रकार्यात्मक एकता, संयुक्त परिवार की संरचनात्मक प्रकार्यात्मक एकता का अध्ययन किसने किया है? K M Kapadia, Neera Desai, I P Desai, M N Shah. तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा I P Desai ने गुजरात के एक छोटे शहर महुआ का अध्ययन करके संयुक्त परिवार की संरचनात्मक एवं प्रकार्यात्मक एकता का अध्ययन किया है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता संयुक्त परिवार की विशेषता नहीं है? तीन पीढ़ियों के लोगों का होना, समिष्ट की भावना, श्रम का सरल विभाजन या स्वतः विकास। तो राइट आंसर जी हो डी हो जाएगा। संयुक्त परिवार का विकास स्वतः नहीं होता है बल्कि प्रयासों से किया जाता है। संयुक्त परिवार का आकार बड़ा हो सकता है, समानता इसमें तीन या तीन से अधिक पीढ़ियाँ सम्मिलित होती हैं, रक्त संबंधी होते हैं, रक्त एवं विवाह संबंधी दोनों शामिल हो सकते हैं। कभी-कभी इनकी संख्या चालीस से पचास भी हो सकती है। सामान्य संपत्ति होता है, सामान्य निवास होता है और इनमें समानता अर्थात समिष्ट की भावना भी पाई जाती है। इसमें सर्वोच्च अर्थात सबसे वयोवृद्ध व्यक्ति का सर्वोच्च स्थान होता है।
मैक्स मूलर हैं जिन्होंने भारत की आदि पर को, भारत में संयुक्त परिवार को आदि परंपरा कहा है। इरावती कर्वे जो हैं, इन्होंने संयुक्त परिवार को ऐसे व्यक्तियों के समूह के रूप में देखा है जो एक ही घर में एक स्थान पे बना हुआ भोजन, सामान्य संपत्ति और सामान्य पूजा में भाग लेते हैं और किसी न किसी प्रकार से रक्त संबंधी जुड़े होते हैं। वहीं आईपी देसाई कहते हैं कि परिवार जो संयुक्त परिवार होता है वह पीढ़ियों की संख्या को विशेष महत्व देते हुए कहा है कि घर में एक संयुक्त परिवार उसे कहेंगे जिसमें अनेक पीढ़ियाँ होंगी, सामान्यतः तीन या तीन से अधिक सदस्य होंगे, एक साथ रहते होंगे, जिनकी संपत्ति, आय, पारस्परिक अधिकार, दायित्व एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं, ऐसा आईपी देसाई का मानना है। अगला है, किसने कहा है कि एक संयुक्त परिवार विवाह हमेशा रहने के लिए एक रोमांचक समूह होता है? मार्डाक, इरावती कर्वे, एम एस गोरे या आईपी देसाई। तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा, इरावती कर्वे का कथन है कि एक संयुक्त परिवार हमेशा रहने के लिए एक रोमांचक समूह होता है, क्योंकि इसमें हँसी, लड़ाई, झगड़े, चर्चाएँ, योजनाएँ, कई चीज़ों को देखकर इन्होंने इसकी कहा कि यह एक रोमांचक होता है, इसमें कई प्रकार के गुण पाए जाते हैं। यह काफ़ी जटिल होती है, इसमें कहीं थोड़ी हँसी, कहीं मजाक, झगड़ा आदि सम्मिलित होता है, इसलिए यह रोमांचित होता है। इसमें कई तरह की भूमिकाओं का निर्वहन करना पड़ता है। अगला है, निम्नांकित विद्वानों में से किसने ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में हिंदू परिवारों का अध्ययन किया है? L N Ross, M S Gorhe, I P Desai, Irawati Karve. इसका राइट आंसर जो हो जाएगा, इरावती कर्वे ने ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य में हिंदू परिवारों का अध्ययन किया है। संयुक्त परिवार की कौन सी विशेषता नहीं है? बड़ा आकार, सदस्यों के बीच निश्चित संस्करण, परंपराओं पर आधारित संरचना, सदस्यों में औपचारिक संबंध। तो राइट आंसर जो हो जाएगा यहाँ पर औपचारिक संबंध की व्यापकता न होकर अनौपचारिक संबंध पाया जाता है। अगला है, निम्नांकित में से कौन से समाजशास्त्री यह अवलोकन है कि भारत में परिवार के अध्ययनों में हिंदू भावनाएँ अभी भी संयुक्त परिवार के पक्ष में है? किसने यह देखकर बताया कि जो हिंदू परिवार की भावनाएँ अभी भी संयुक्त परिवार से जुड़ी हुई हैं? I P Desai, Y V Damle, K M Kapadia या इरावती कर्वे। तो के एम कपाड़िया ने अपने अध्ययन में यह देखा कि हिंदू भावनाएँ आज भी संयुक्त परिवार के पक्ष में हैं। संयुक्त परिवार के इतिहास और भावनाओं की उपेक्षा के कारण गैर हिंदू बनने की वजह और विद्वानों विधानों द्वारा संयुक्त परिवार का विनाश हुआ है। अगला है, संयुक्त परिवार की सामाजिक जगत का एक छोटा रूप है, या सही है या गलत? पूर्णतः सही, अंशतः सही, पूर्णतः गलत। तो राइट आंसर जो हो जाएगा यह होगा पूर्णतः सही। संयुक्त परिवार सामाजिक जगत का एक छोटा स्वरूप या रूप होता है, या पूर्णतः सही है।
तो यह कौन कहते हैं? आईपी देसाई से संबंधित यह कथन। अगला है, संयुक्त परिवार व्यवस्था विघटन के कगार पर है। निम्नांकित में से कौन सा कारक इसके विघटन के लिए उत्तरदायी नहीं है? कृषि आधारित अर्थव्यवस्था, औद्योगिक अर्थव्यवस्था की ओर अग्रसर होना, पाश्चात्य प्रभाव बढ़ रहा है, भूमि दबाव बढ़ रहा है या कृषि उत्पादन बढ़ रहा है। तो पारिवारिक विघटन के प्रमुख कारणों में कृषि उत्पादन के बढ़ना यह सम्मिलित नहीं किया जाता है। भारतीय संयुक्त परिवार, भारत में संयुक्त परिवार आदर्श रूप माना जाता है, लेकिन नए कानून, बढ़ती जनसंख्या, गाँवों में मशीनों का प्रयोग, भौतिक पाश्चात्य जीवन का दबाव, औद्योगिकरण, आधुनिकीकरण, शिक्षा आदि के सभी कारणों से भारतीय संयुक्त परिवार का आकार छोटा होता जा रहा है। आज दो या दो से अधिक पीढ़ियों को एक साथ रहना ज़्यादा व्यवहारिक हो गया है। वहीं परिवार के मुखिया का नेतृत्व जो है कमज़ोर हो रहा है। कृषि उत्पादन बढ़ने से संयुक्त परिवार की व्यवस्था में कोई प्रकार का विघटन नहीं होता है, तो इसलिए राइट आंसर जो यहाँ पर हो जाएगा डी होगा कि कृषि उत्पादन से बढ़ने से संयुक्त परिवार में विघटन नहीं आता है। बाकी सब उसके कारण के रूप में सम्मिलित किए जा सकते हैं। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।